हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सबका आपके अपने पसंदीदा यूट्यूब चैनल LNS Talk में। गाइस, बहुत सारे लोगों ने कमेंट करके पूछा कि क्या pm kisan में हम लोग अपना मोबाइल नंबर या बैंक अकाउंट रजिस्टर करने के बाद दोबारा से उसको चेंज कर सकते हैं अगर गलत हो गया है तो? तो हाँ, बिल्कुल हम चेंज कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं कि हम कैसे उसको चेंज कर सकते हैं। अगर हमारा अकाउंट नंबर या मोबाइल नंबर गलत हो गया है तो हम उसे कैसे बदल सकते हैं। तो सबसे पहले आपको डीबीटी एग्रीकल्चर के मेन वेबसाइट पर आ जाना होगा। डीबीटी करके सर्च करेंगे और सर्च कर लेंगे तो आप इसके होम पेज पे आएंगे। पहला वाला टैब पे क्लिक कर लेंगे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट पे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आपको कट कर देना होगा या फिर प्रोसेस टू होम पेज पे क्लिक कर देना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको विवरण संशोधन का एक ऑप्शन दिख जाएगा, या इस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने तीन ऑप्शन दिखेंगे। विवरण संशोधन, किसान पंजीकरण में अगर गलती है तो इसके ऊपर मैंने वीडियो बना चुका है, और pm kisan में त्रुटि सुधार की यहाँ पे जांच कर सकते हैं। तो यहाँ पे pm kisan में त्रुटि सुधार पे क्लिक कर लेंगे। इसके बाद आपको अपना पंजीकरण संख्या एंटर करना होगा, जो भी आपका पंजीकरण संख्या हो यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। तो चलिए मैं फटाफट से यहाँ पे एंटर कर लेता हूँ। इसके बाद सर्च बटन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम अपना पंजीकरण नंबर डाल के क्लिक करेंगे तो ऐसे ही हमारा पूरा डिटेल्स यहाँ पे सब मिल जाएगा, दिख जाएगा आपको क्या है इसमें और टोटल चीज़। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको दिख रहा है कृपया उपयुक्त विवरण जांच लें, अगर कोई त्रुटि हो तो इस लिंक पर क्लिक करके उसे सुधार करें, ठीक है। यहाँ पे आप त्रुटि सुधार करने के ऊपर नीचे दिए गए त्रुटि संज्ञान हेतु पुष्टि अनिवार्य है। तो यहाँ पे आपको पहले क्लिक here पे क्लिक करना होगा अगर आपको अपना बैंक अकाउंट या फिर मोबाइल नंबर चेंज करना हो तो। इसके बाद आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन मिलेंगे, कैसे कैसे आप ऑथेंटिकेशन कर सकते हैं। पहला तो डेमोग्राफी प्लस ओटीपी पे क्लिक करके, डेमोग्राफी प्लस बायो ऑथेंट करके, और नेक्स्ट है आयरिस वर्किंग पे। तो इस पे आप कर सकते हैं डेमोग्राफी प्लस ओटीपी। अगर डेमोग्राफी प्लस बायो ऑथ पे क्लिक करेंगे तो आपको अपना थंब वेरिफिकेशन करवाना पड़ेगा, लेकिन डेमोग्राफी प्लस ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो बस आपको आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा और उस ओटीपी के माध्यम से आप अपने सुधार कर सकते हैं अपने pm kisan में। तो यहाँ पे हम क्लिक कर दें डेमोग्राफी प्लस ओटीपी पे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर एंटर करना होगा और आधार का नाम, जो भी आपका अकाउंट है जिस नाम से, वो यहाँ पे एंटर करेंगे। तो चलिए फटाफट से हम एंटर कर लेते हैं अपना आधार कार्ड। तो आधार नंबर और अपना नाम एंटर करके ऑथेंटिकेशन पे क्लिक कर देना होगा। इसके लिए आपको आपके आधार कार्ड से आपका मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए जिस पे आपको ओटीपी सेंड किया जाएगा। तो ऑथेंटिकेशन पे क्लिक कर देंगे। बिना आधार नंबर लिंक के आपका ओटीपी सेंड नहीं किया जाएगा और इसके वजह से आप अपना वेरीफाई नहीं कर सकते। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको ओटीपी सेंड कर दे। जैसे मेरे यहाँ पे ओटीपी मिल चुका है, मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। मैं यहाँ पे इंटर कर लूँगा इसको। ओटीपी इंटर करने के बाद वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक कर देना होगा। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पे आपको दिख रहा है आधार ऑथेंटिकेशन, मोबाइल नंबर एवं व्यक्तिगत त्रुटि सुधार है तो इस पर क्लिक करेंगे, और बैंक खाता संख्या सुधार है तो इस पर क्लिक करेंगे। तो जो आप जिस पे भी क्लिक करेंगे, जैसे मान लीजिए बैंक खाता सुधार करना है तो हम इस पर क्लिक कर देंगे।
बैंक खाता सुधार हेतु पे। तो इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपके सामने जो भी आपका रजिस्ट्रेशन आईडी है वो दिखेगा, नाम आपका दिखेगा और फिर बैंक अकाउंट यहाँ पे ओल्ड को हटा करके न्यू अगर करना चाहे तो न्यू कर सकते हैं। अगर न्यू एड करना चाहते हैं तो न्यू पे क्लिक कर लेंगे, ओल्ड देना चाहते हैं तो ओल्ड पे क्लिक कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद आप यहाँ पे अपना बैंक सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी बैंक हो आपका वो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे मेरा एयरटेल पेमेंट्स बैंक है तो मैं इस पर क्लिक कर दूंगा और यहाँ पे अकाउंट नंबर आपको एंटर कर देना होगा, जो भी आपका अकाउंट नंबर है वो यहाँ पे आप एंटर कर सकते हैं। तो आपको आपका अकाउंट नंबर एंटर करने के बाद आईएफएससी कोड एंटर करना होगा। तो आईएफएससी कोड हम एंटर कर लेते, तो ये हमने कर लिया अपना आईएफएससी कोड एंटर। अब इसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे। तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, वेट करना पड़ेगा और ये हमारा कुछ आ जाएगा इस तरह से नोटिफिकेशन। आपको यहाँ पे ओटीपी सेंड किया जाएगा और इस ओटीपी को आपको यहाँ पे एंटर करना होगा। तो चलिए हम इंटर कर लेते हैं यहाँ पे 8526। इसके बाद वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक कर देना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा जो भी आपका है अपडेट, यहाँ पे क्लिक करना होगा। वैलिडेट ओटीपी करने के बाद आपको अपडेट पे क्लिक करना होगा। अगर आप यही चाहते हैं तो, तो हम यहाँ पे अपडेट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको एक दिख जाएगा कि your bank details request is accepted, it will be updated soon within twenty four hours. तो 24 घंटे में आपका बैंक डिटेल्स जो भी आप अपडेट किए हैं वो चेंज हो जाएगा। इसके बाद ओके पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। इसके बाद इस तरह से हमारा हो जाएगा। तो यही रही जानकारी हमारी आज के इस वीडियो में। आशा करूंगा आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चाहते हैं कि आपके साथ साथ यह जानकारी आपके फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर को भी मिले तो इस वीडियो को उनके साथ शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में ऐसे ही किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and see you.